जोनी ने गड़ी शॉट मानने की कोशिश की और गेन मिस्स कर दिया तो अब पाँच बॉलों में पंद्रा पाँच बॉलों में पंद्रा रंज इरंगा की कोशिश यही रहेगी कि बल्ले बास से जितना दूर गेंद रखा जाए उतना अच्छा क्योंकि उनके रेडार में यहां गेंद कहीं आ गई तो जितनी सोर से फल्ला गुमाते बाउनरी के बाहरी जागे गेंद गिरेगी दोनी ने च्छा मार दिया वाह वाह और हमारी जाम कामेंटी करें उसकी च्छत्य उपर गेंद आके गिरा क्या शौट क्या प्लेर है पेशर में क्या लाजवाब छत्का रसीब किया है और यही हम बात कर रहे थे कि उनके रेडार में अगर गेंद आ गई तो फिर बाउनरी के बाहरी जाके गिरेगी वो केंद इतना दम खम छोग देते हैं हर एक शौट में ये खुबी है माइंडर सिंग धोनी की उचाई और दूरी दोनों आसानी से हासिल कर लेती है वो केंद जब संपर्क बल्ले के बीचो बीच होता है ये देखिए कमार का शौट बरपूर शौट एमेस धोनी का तो आप बात कुछ बनती हुई नौ रंज और चार बॉल एरंगा अब परिशान होंगे अब प्रेशर पड़ा है एरंगा पे और स्री लंका पे एमेस धोनी फिर से तयार है बड़ी शौट के लिए कवर के उपर से चार रंज मिलते हैं या नहीं मिलते हैं चार रंज एमेस धोनी जवाब नहीं है पाँच रह गए और तीम रंस जैसे के कैलकुलेटर फिट है उनके जहिन में जैसे के फील्ड फिट है मेस धोनी के जहिन में पैंस खुशी से जूम उठे यकीन नहीं आ रहा ला जवाब इनिंग्स खेले और क्या बेंटिंग कर रहे हैं जैसे प्रेशर पढ़ा है मेस धोनी ने अपनी क्लास दिखाई है यही वज़ा है कि यह कभी विचलित नहीं होते कभी खबराते नहीं कभी हताश नहीं होते क्यूंकि इनको अपनी काबलियत पे भरोसा है यह खूबी है महिंदर सिंग्धोनी की दबाओ अब पढ़ चुका है इरंगा पे और वो जाला अनुबवी है नहीं इसका फायदा उठाएंगे अब भारती कप्तान तीन गेंडे पाच रंग जीत से दूर सिर्फ एक शॉट की बात है यहां एक बाउंडरी भी निकल आई तो स्कोर बराबर हो जाएगा हमला थेरोगा एमेस दोनी तयार सीदी शॉट चैरेंज फ्लाट भारत फाइनल जीत गया भारत फाइनल जीत गया एमेस दोनी जीत गया माइडस टच लफ्स मेरे पास नहीं है कि मैं ये बता सकूं कि एमेस दोनी ने क्या जादू दिखाया यहां पर एक हरवा मैच जीते हैं और ये सिरफ एमेस ही कर सकते हैं जादूई ताकत है इनने और इनका जहें जितनी बड़ी मुश्किल सिचुएशन हो उतना ही साफ काम करता है क्लैरिटी होती है कहां इनने शॉट लगानी है और भारत ने कमाल फाइनल जीता है एक विकेट से एमेस दोनी ने एक्तमाल कर दिया जिया इनके शब्द कोश में असंभब शब्दी नहीं है